दोस्तों, यदि आप चाहते हैं पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में बीए, बीएससी, बीकॉम के लिए एडमिशन लेना तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में बीए, बीएससी, बीकॉम के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया लाइव कर दी गई है। सो आज के इस video में कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाएंगे कि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में बीए, बीएससी, बीकॉम के लिए अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो कैसे इसके लिए फॉर्म भरना है, ताकि आपका फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो। video को आपको अंत तक देख लेना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि कोई भी मिस्टेक अगर आप करते हैं तो फिर आपका एडमिशन नहीं होगा। video को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले video का जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको मिल सकेगा। और साथ ही video को अपने फ्रेंड में भी शेयर करें ताकि जो भी छात्र छात्राएं पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में बीए, बीएससी, बीकॉम के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं वो इस video को देखने के बाद वो अपना फॉर्म फिलअप कर सके।
patliputra university में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा online update S T M dot in के ऑफिशियल Website पे। इस Website पे आने के लिए लिंक video डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे, इस Website पे आ जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एडमिशन का, जहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा P P U P admission UG 2022, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक आर्टिकल खुलेगा जिसमें सभी टर्म एंड कंडीशन को बताई गई कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सारी जानकारी को एक बार आकर आप रीड कर सकते हैं। इसका आवेदन की जो प्रक्रिया है आज से स्टार्ट हुआ है, अंतिम तिथि 12 तारीख तक रखी गई। जो भी छात्र इसके लिए एडमिशन लेना चाहते हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी गाइडलाइन पढ़ सकते हैं, कितना फ़ी लगेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, जिसकी लिस्ट बताई गई है। और नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे डायरेक्ट आपको ऑनलाइन अप्लाई के लिए लिंक मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अप्लाई वाले पोर्टल पे भेजेगा, जहाँ पर एक बार आकर आप यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट है जहाँ पे देख सकते हैं कब क्या होगा। जैसे आपका प्रथम मेरिट लिस्ट जो है 16 जुलाई को आएगा, तो इसी Website से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट आपको नीचे आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का B A, B S C, B com के लिए, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सारा इम्पोर्टेंट गाइडलाइन है, एक बार आप आकर ज़रूर पढ़ ले ताकि आपका किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो। ये गाइडलाइन पढ़ना भी आपके लिए ज़रूरी है, सभी चीज़ों को इस पर विशेष रूप से ध्यान दिया गया है। और एक ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू टू फॉर्म का, इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आपको बोर्ड सेलेक्ट करना होगा कि आप किस बोर्ड से जो हाल का एग्ज़ाम है, जैसे ट्वेल्थ का एग्ज़ाम है, किस बोर्ड से आपने पास किया है। सभी बोर्ड का नाम है, एक बार आकर आप ज़रूर देख लें कि आप किस बोर्ड के छात्र रहे हैं, उस बोर्ड को सिलेक्ट करेंगे। बिहार बोर्ड के छात्र होंगे तो प्रथम ऑप्शन ही मिलेगा बिहार बोर्ड वाले के लिए, आप उस पर क्लिक करेंगे। ट्वेल्थ का जो भी पासिंग ईयर आपका रहा होगा वो पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे। साथ ही यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि ट्वेल्थ का रोल कोड और रोल नंबर डालना है, जिसमें पहले आपको रोल कोड इस वाले कॉलम में आपको डालना है। जैसे जो भी आपका रोल कोड होगा इस प्रकार फिलअप करेंगे और रोल नंबर जो भी आपको होगा रोल नंबर यहाँ पे डालेंगे। उसी को पुनः जो है दोबारा डालना है, रोल कोड और रोल नंबर को नीचे स्क्रॉल करना है, ये कैप्चर इस बॉक्स में डालना है। टर्म्स को एक्सेप्ट करना है, एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू फॉर्म का, आप इस पर क्लिक करेंगे। एक बार आपको वेरीफाई करने के लिए बोला जाएगा कि सारा डिटेल सही है, तो यहाँ पे yes to proceed to form पे क्लिक करें। कोई डिटेल गलत है तो यहाँ से अभी बैक हो सकते हैं। मेरा सारा डिटेल सही है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर आगे की कुछ डिटेल आपको फिल करना होगा। जो भी डिटेल आप भरेंगे इंटरमीडिएट या हाई स्कूल का जो भी आपका मार्कशीट होगा उसके अनुसार ही भरेंगे। जैसे जो भी कैंडिडेट होगा, कैंडिडेट का जो भी नाम होगा यहाँ पे आपको नाम फिलअप करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, उनके पिताजी का जो भी नाम होगा यहाँ पे आपको फिलअप करना है। फिर नीचे स्क्रॉल करना है, माताजी का जो भी नाम होगा यहाँ पे फिलअप करना है। एक बार फिर से ध्यान रखें, जो भी डिटेल डाल रहे हैं आप अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग जरूर डालें ताकि आपका मिस्टेक किसी भी प्रकार की ना हो। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए कैलेंडर मिलता है। सबसे पहले यहाँ से ईयर को सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी मंथ होगा उसको सिलेक्ट करेंगे और जो डेट होगा उसको सिलेक्ट करेंगे। जेंडर बताएंगे, मेल है फीमेल है, अपना रिलीजन बताएंगे किस धर्म से आप आ रहे हैं। फिर आपका जो भी कैटेगरी होगा कैटेगरी बताएंगे। उसके बाद सब कैटेगरी आपका अगर आता है तो बताएंगे, अन्यथा not applicable पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अगर आप अल्पसंख्यक से आते हैं तो आप यहाँ पे एस करेंगे, अन्यथा नो पे क्लिक रहने देंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि डोमिसाइल स्टेट बताएं किस राज्य के आप निवासी है। डोमिसाइल प्रमाण पत्र आपके पास है तो वो नंबर आप यहाँ पे डालें। फिर आपके पास आधार कार्ड है तो इस करें, आधार नंबर को इस कॉलम में डालें। अगर आधार नंबर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे तो आधार इनरोलमेंट नंबर जो है उसको डालना पड़ेगा। नीचे स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल में जैसा आपका जो भी परमानेंट एड्रेस होगा उसके अकॉर्डिंग कुछ डिटेल को पूछा जा रहा है, जैसा आपका जिला कौन सा है, किस जिले से आप इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। फिर आपका जो भी एड्रेस है, एड्रेस आप पूरा लिखेंगे, जैसे विलेज, पोस्ट ऑफिस, इस अकॉर्डिंग जो भी आपका एड्रेस होगा सारा एड्रेस को फिल करेंगे। पिन कोड को डालेंगे, एक मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर को अगेन डालना है, फिर ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी को एक बार फिर से डालना है। अब ऊपर देखेंगे तो यदि किसी का परमानेंट और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है तो उस केस में आप यहाँ पे टिक आउट करेंगे तो ये दोनों एड्रेस ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। अगर आपका परमानेंट और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों अलग अलग है तो यहाँ पे मैनुअली आपको फिलअप करने की आवश्यकता पड़ेगी। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल में आप देखेंगे बोला जा रहा है कि ये जो डिटेल आपसे पूछा जा रहा है ये टेंथ का डिटेल है, यानी मैट्रिक का जो भी आपका डिटेल है उसके अकॉर्डिंग कुछ डिटेल। जैसे आपने जो भी पढ़ाई किया था टेंथ का किस साल पास किया है, कौन से बोर्ड से आपने पास आउट किया है, फिर आपका रोल नंबर रोल कोड डालना है जो कि दोनों साथ है, बीच में स्लैश का उपयोग आपको करना है। जैसे अगर मान लीजिए आपका रोल कोड ये रहा तो फिर स्लैश बीच में लगा, फिर आपका जो भी रोल नंबर रहा होगा इस प्रकार रोल नंबर को भी फिलअप करें।
फिर यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स पूछा जा रहा है, तो मैक्सिमम मार्क्स का मतलब है कि टोटल कितने नंबर का एग्जाम हुआ था टेंथ का, वो आप यहाँ पे बताएंगे और उसमें आपको कितना मिला है वो डिटेल आप यहाँ पे बताएंगे। फिर सेम उसी प्रकार टेंथ का जो ट्वेल्थ का जो भी डिटेल है आपके सामने ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ऑब्टेन मार्क्स आपसे पूछा जा रहा है कि ट्वेल्थ में आपको कितना नंबर मिला है वो आप यहाँ पे ज़रूर बताएंगे। यहाँ पे एक चीज़ पूछा जा रहा है कि सेलेक्ट करना है, यदि आपने इंटरमीडिएट में गणित विषय के साथ पढ़ाई किया है तो उस केस में आपको एस करना है। कुछ छात्र अगर साइंस से नहीं रहे होंगे, वो उन्होंने मैथ नहीं लिया, तो उस केस में यहाँ पे नो ही रहने देना है। तो ये डिटेल आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। नीचे जब स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आपको फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो का जो रिजोल्यूशन है आपको बताया गया कि डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ में होना चाहिए, जिसका मैक्सिमम साइज बीस के बी है, जो कि इसका लिमिट रखा गया है। इस चीज़ को खास ध्यान रखिएगा। सिग्नेचर भी आपको मैक्सिमम बीस के बी में ही अपलोड करना है। फोटो अपलोड करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है ब्राउज का, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे जहाँ भी आपने फ़ोटो रखा है फ़ोटो को यहाँ से चयन करेंगे, इस प्रकार आपका फ़ोटो आएगा। सिग्नेचर को भी सेम इसी प्रकार चयन कर लेना है। फिर नीचे आना है, यहाँ पे टर्म्स को आपको एक्सेप्ट करना है, कैप्चा को इस बॉक्स में डालना है। फिर एक ऑप्शन मिलता है सेव एप्लीकेशन का, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका जो डिटेल है वो सक्सेसफुली सेव होगा। इस प्रकार आपको लॉगिन आईडी मिल जाता है और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया जाता है। आप चाहे तो इसको कॉपी भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है click here to login and continue का, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको डायरेक्ट आगे वाले स्टेप पे भेज दिया जाएगा। यहाँ पे आने के बाद जैसे आपका अगर आप चाहते हैं अभी भी प्रोफाइल में कुछ अपडेट करना तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे प्रोफाइल अपडेट में, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि हाई स्कूल का जो भी डिटेल है उन उसको आपने अपलोड नहीं किया तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है डॉक्यूमेंट अपलोड का, आप इस पर क्लिक करेंगे, जहाँ पे आपका फोटो सिग्नेचर देखने को मिलेगा। हाई स्कूल का मार्कशीट अपलोड करना होगा, इंटरमीडिएट का मार्कशीट अपलोड करना होगा, माइग्रेशन अगर आपके पास अवेलेबल है तो माइग्रेशन को भी अपलोड करना होगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो भी नंबर मिला होगा वो नंबर डालेंगे, माइग्रेशन कब इशू हुआ है वो आपको डालना है। फिर यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि अगर आप में एप्लीकेबल है तभी आपको कैटे-, कैटेगरी सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। ई डब्ल्यू एस से अगर आप आते हैं तभी अपलोड करना है। फिर एक ऑप्शन मिलता है अपलोड फाइल एंड कंटिन्यू का, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर अगला डिटेल आएगा, जैसे आपने जो भी सब्जेक्ट का चयन किया था यहाँ पे आपसे उसका स्ट्रीम सेलेक्ट करना है कि किस स्ट्रीम से आपने टेन प्लस टू की पढ़ाई किया है। जैसे अगर आपने साइंस से किया होगा तो साइंस सेलेक्ट करेंगे। जहाँ पे अगर आपने नंबर को डाला है कि आपको ऑप्टेन में 325 नंबर सपोज अगर मिला है तो वो बताए कि 325 आपको किस किस सब्जेक्ट मिलाकर मिला है। जैसे यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम होगा, जैसे ट्वेल्थ में अगर मान लीजिए आपने साइंस का एग्ज़ाम दिया था तो साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ या बायो हो सकता है आपके साथ, या आप उसके अलावा भी इंग्लिश, हिंदी हो सकता है, तो सभी सब्जेक्ट को ऐड करना है। जैसे फिजिक्स का 100 नंबर का एग्जाम हुआ था तो 100 में आपको कितना मिला है वो आप यहाँ पे बताएंगे। जैसे इस अकॉर्डिंग फिर आपका केमिस्ट्री रहा होगा तो केमिस्ट्री सेलेक्ट करें, केमिस्ट्री में आपको कितना नंबर मिला था वो आप यहाँ पे बताएंगे। फिर इस अकॉर्डिंग फिर यहाँ पे आएंगे, फिर उसके अलावा भी अगर बायो रहा होगा तो बायो सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो इंग्लिश रहा होगा तो इंग्लिश में आपको कितना नंबर मिला है वो आप यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, फिर आप नीचे आ जाएंगे। उसके अलावा भी आपका मैथ रहा होगा तो मैथ देखेंगे कि मैथ में आपको कितना नंबर मिला है वो भी आपको बताना होगा। इस अकॉर्डिंग जो है जैसे पांच सब्जेक्ट आपका रहा होगा तो पांचों सब्जेक्ट आपको ऐड कर देना है और कितना नंबर मिला उसको डाल देना है। उसके बाद नीचे जब आप आएंगे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड कंटिन्यू का, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे बोला जा रहा है आप ओके वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो फिर आपको यहाँ पे जैसे जो भी ऑनर्स आप रखना चाहते हैं यहाँ पे ऑनर्स को चयन करेंगे, जैसे किस ऑनर्स से आप आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे लिस्ट है, आप देख लेंगे आप कौन सा ऑनर्स से आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं उस ऑनर्स को यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। जैसे बीए के लिए इतना सारे कोर्स है, बीकॉम के लिए आपको देखने को मिलता है, बीएससी के लिए देखने को मिलता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी सब्जेक्ट रखना चाहते हैं आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से उस ऑनर्स को चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे जो आपका ऑनर्स रहा रहेगा वो ऑनर्स देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा आप कॉलेज का चयन करना है कि कौन से कॉलेज आपको लेना है। जैसे Patliputra University का दो ज़िले में कॉलेज चलती है, एक है पटना में, एक नालंदा में। तो आप जहाँ के कॉलेज को प्रेफरेंस के तौर पे देना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे यहाँ पे कॉलेज का नाम आ रहा है, कॉलेज का नाम चयन करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऐड का, आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो ये कॉलेज आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। फिर इस प्रकार कम से कम आपको जो है पांच कॉलेज ऐड करना होगा, उससे ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, कहीं से दिक्कत नहीं है। तो यहाँ कोशिश करें मैक्सिमम जितने सारे कॉलेज हो सके आप यहाँ पे ऐड कर ले ताकि आपका किसी न किसी कॉलेज में एडमिशन हो पाए। तो यहाँ से चलिए हम यहाँ पे पाँच दस कॉलेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं ताकि एडमिशन की जो प्रोसेस है किसी न किसी कॉलेज में मेरा हो सके। तो यहाँ पे हमने पटना का भी लगभग जो है पांच कॉलेज यहाँ पे चयन कर दिया है। उसके अलावा हम चाहते हैं कि नहीं मेरा कुछ कॉलेज नालंदा का भी रहे तो नालंदा को भी चयन करें और नालंदा का भी जो भी कॉलेज है उसको इस प्रकार प्रेफरेंस के तौर पे आप चयन कर सकते हैं। तो इस चीज़ को खास ध्यान रखिएगा, इसी अकॉर्डिंग आपको जो है कॉलेज का चयन करना है ताकि आपका कॉलेज ऐड हो सके। तो यहाँ पे हम लगभग कॉलेज जो है यहाँ से ऐड कर दिए। फिर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सेव एंड कंटिन्यू का, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो है मैक्सिमम आपको 20 कॉलेज चयन करना होगा। सॉरी, ये मिनिमम कॉलेज है जो कि 20 आपको देना ही होगा। तो इस प्रकार आप 20 कॉलेज को चयन कर ले पहले, जिसमें ध्यान रखिएगा कम से कम आपको 10 ऐसे कॉलेज सेलेक्ट करना है जो अफिलिएट हो और 10 कॉलेज गवर्नमेंट होना चाहिए। अब ये कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पर अफिलिएट देखने को मिलेगा, कंस्टिट्यूशन देखने को मिलेगा, तो इस अकॉर्डिंग 10 ऐसे कॉलेज चयन आपको करना आवश्यक होगा। तो 10 अफिलिएटेड कॉलेज को चयन कर ले तभी आपको आगे का फॉर्म जो है फिलअप होगा। इस प्रकार जब आगे की प्रोसेस आपका कंप्लीट होगा तो फिर आपको पेमेंट करने की आवश्यकता पड़ेगी। पेमेंट यहाँ पर क्लियर मेंशन हुआ है कि तीन सौ रुपये आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको पासवर्ड आपके जो नंबर पे भेजा गया होगा उस पासवर्ड को डालेंगे। एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू पेमेंट गेटवे, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे एक चीज़ मेंशन किया हुआ है कि यदि आपके बैंक खाते से राशि कट गई अथवा आपको भुगतान सफल होने का मैसेज प्राप्त नहीं हुआ है तो उस केस में आपको पेमेंट अपडेट होने के लिए 24 घंटे बाद ही दोबारा पेमेंट करना है, आपको इंतज़ार कर लेना है। अब यहाँ पे हम पासवर्ड डाल के आगे के प्रोसेस आपको दिखाते हैं पेमेंट कैसे करना है। उसके बाद यहाँ पे कार्ड होल्डर का नाम, जो आ, कार्ड नंबर डालेंगे, कार्ड होल्डर का नाम डालेंगे, एक्सपायरी मंथ, सीवीवी नंबर डालेंगे, फिर एक ऑप्शन मिलता है पे नाउ का, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपना प्रिंट जो है यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड करने का भी ऑप्शन आपको मिलता है। तो उसके बाद आगे की जो प्रोसेस होगा, आपका जो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट में देखेंगे तो क्लियर मेंशन कर दी गई है कि प्रथम मेरिट लिस्ट आपका 16 जुलाई को जारी किया जाएगा। उसके अकॉर्डिंग आपका जो एडमिशन की प्रक्रिया है 27 तारीख तक चलाई जाएगी, जिसका लास्ट डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी का बीए बीएससी बीकॉम का एडमिशन फॉर्म भरने का। मैं आशा करता हूँ जो भी जानकारी हमने आपको दिया समझ में आया होगा। फिर भी किसी भी प्रकार के आपके मन में डाउट है, कन्फ्यूजन है, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।